इसको आप यू स्पीड से थीटा एंगल से प्रोजेक्ट करते हो तो यह मास का पार्टिकल यू स्पीड से होरिजॉन्टल से थीटा एंगल से प्रोजेक्ट कर दिया ऐसे magnitude of torque about the point of projection when the particle is highest point तो इस point के about जब वो highest point पहुंचा थो कितना torque होगा यह निकालना है तो torque का formula होता है dear students R cross F R मतलब position vector यह निकाल लो और यह निकाल लो दोनों का cross product करो answer आएगा R निकालते हैं तो R vector यह हो जाएगा यहां से line draw करेंगे origin से क्योंकि हमको origin के about torque निकालना है तो यह हमारा हो जाएगा R vector अब R vector कैसे निकालूँगा position vector है तो पहले इस point के coordinates निकालूँगा इसके coordinates क्या होँगे यह horizontal कितना होगा यह distance पूरा का पूरा तो R है इतना होएगा R by 2 तो X coordinate होगे R by 2 और यह कितना Y coordinate कितना होगा यह होगा height H तो R by 2 कॉमा H तो ऐसी है अगर मैं पर इस coordinates है तो मैं vector भी बना सकता है R by 2 X direction में और H Y direction में तो R by 2 Y cap H J cap यह तो होगा है मेरा R vector R के होता है U square sin 2 theta by G और H के होता है U square sin 2 theta by 2 G यह value open को यहां R की जगा पूट करनी है और यह value open को H की जगा substitute करनी है तो मैंने यहां यहां पर substitute कर दी यहां 2 भी hazardous हा गया यह equation मन के मेरी force क्या होता है force vector क्या होगा force तो A की force लग रहा है इस पर projectile पर that is gravity force तो force लगेगा M mass पर M G और नीचे की तरफ लग रहा है minus Y axis में तो इसलिए minus J क्या है अब R vector भी है यह पूरा का पूरा F vector भी है यह पूरा का पूरा अब करना क्या है match करनी है cross product करेंगे तो यह लिखा R vector यह लिखा F vector तो यह R cross F अब देखो I cross J यह minus को भाहर रख लो आप I cross J क्या बनेगा I cross J बनेगा K ठीक है और यह minus already है यह तो U square sin 2 theta by 2G multiply by mg U square sin 2 theta by 2G multiply by mg और I cross J हो गया K और minus का sine as it is यह minus का sine as it is अब इसको इससे cross करूँगा तो 0 हो जाएगा क्योंकि J cross J तो 0 होता है तो अपना यह magnitude मिल गया अपनको क्या बना magnitude अपना magnitude बनेगा M U square G सजी cancel कर दो sin 2 theta by 2 यह तो magnitude हो गया और minus K cap direction हो गई So this is the answer Thank you